नमस्कार दोस्तों, good morning all of you, welcome back to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं रेलवे के जो एग्ज़ाम ग्रुप डी के हो रहे हैं उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता है कि फिफ्थ जो है पांचवा फेज चल रहा है, अभी तक फोर फेज पूरी तरीके से कंप्लीट हो गए हैं। अब जो है पांचवा फेज स्टार्ट हो गया है। ठीक है गाइज, लगभग सात या आठ तारीख से स्टार्ट हो गया है पांचवा फेज। और इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Railway Group D के फिजिकल में हुआ बड़ा बदलाव, यानी पीटी का नियम जो है बदला हुआ है। इसके बारे में हम लोग पूरा विस्तार से जानने वाले हैं। यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, शारीरिक दक्षता परीक्षा के बारे में हम लोग पूरा विस्तार से जानने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सभी जो है लगभग 35 केजी का वजन जो है उठाए हुए हैं और यहाँ पे रनिंग भी है, पूरा इसके बारे में हम लोग विस्तार से जानने वाले हैं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि मैं लगातार जो है लेटेस्ट अपडेट हुआ प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कराता हूँ। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्टेड। दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा Railway Group D परीक्षा 2022 की शुरुआत जो है 17 अगस्त 2022 से हुई थी। फिलहाल देश भर में चौथे फेज की परीक्षाएं आयोजित हो चुकी हैं, साथ में फेज फाइव की परीक्षा के लिए शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। एक बार जब उम्मीदवार जो कंप्यूटर यानी सीबीटी परीक्षा पास कर लेते हैं तो उन्हें शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी, कोई लोग वो पीईटी ना समझ लेना यूपी ट्रिपल एस वाली, ये पीईटी जो है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है, ठीक है, शारीरिक दक्षता परीक्षा ओके के लिए बुलाया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले उम्मीदवारों को जो है दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सत्यापक नामक जो है अगली प्रक्रिया से गुजरना होगा। अंतिम और अंतिम चरण चिकित्सा परीक्षा ही है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा विस्तार से यहाँ पे आप देख सकते हैं। शारीरिक दक्षता परीक्षा में जो है आप देख सकते हैं PT round RRB group D चयन प्रक्रिया के सबसे चुनौतीपूर्ण दौरों में से एक है। पीटी के दौर के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए उम्मीदवार पुरुष या महिला दोनों की भर्ती बोर्ड द्वारा निर्दिष्ट विभिन्न मानकों को प्राप्त करना होगा। अब क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं ग्रुप डी में शारीरिक दक्षता परीक्षा बदली है, अब वजन उठाकर चलने की परीक्षा पहले होगी। यहाँ पे ये जो है अब वजन उठाकर जो है चलने की प्रक्रिया पहले हो गई, इसमें पास अभ्यर्थी दौड़ परीक्षा में शामिल होंगे। पहले क्या होता था, पहले आप लोग की रनिंग स्टार्ट होती थी, उसके बाद से जो है वजन उठाना रहता था, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे देख रहे हैं सबसे पहले वजन ही उठवाया जा रहा है, क्योंकि बहुत अभ्यर्थी ऐसे भी होते हैं दुबले पतले जो एग्जाम तो क्वालिफाई कर लेते हैं, लेकिन फिजिकल में जो है वो उतने कैपेबल नहीं होते हैं कि वजन उठा के जो है भाग सके। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि पहले इन्होंने क्या कर दिया कि वजन आपको उठा के जो है चलना है, उसके बाद से जो है आपकी रनिंग कंप्लीट होगी। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस नियम में बदलाव करते हुए शारीरिक दक्षता परीक्षा में वजन उठाकर चलने का टेस्ट पहले लिया जाएगा। जो अभ्यर्थी वजन उठाकर निश्चित समय में निर्धारित दूरी तय करेंगे, सिर्फ उन्हें ही दौड़ परीक्षा में शामिल करने का निर्णय हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक तो ये बहुत बार बड़ी बात हो गई है कि सबसे पहले आपको वजन उठाना पड़ेगा। पहले स्टूडेंट क्या होते थे, रनिंग में अगर रनिंग कर लेते थे उसके बाद से जो ये करना रहता था, लेकिन यहाँ पे पहले ही देख रहे हैं कि वजन में ही बाहर हो जाएंगे।
आरआरबी इलाहाबाद के चेयरमैन एमएस नकवी की तरफ से यह सूचना वेबसाइट पर जो है अपलोड कर दी गई है। बाकी यहाँ पे देख लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ कि जो मेल कैंडिडेट उनको दो मिनट के भीतर जो है 35 किलो वजन उठाकर 100 मीटर की दूरी तय करनी है। वहीं जो फीमेल कैंडिडेट है उनको दो मिनट के भीतर 100 मीटर की दूरी और 20 किलो वजन उठाए इन लोग का है। रनिंग टाइमिंग क्या रहेगी फिजिकल के लिए, तो यहाँ आप देख सकते हैं मेल कैंडिडेट यानी पुरुष उम्मीदवार के लिए एक बार में चार मिनट और पंद्रह सेकेंड में जो है एक हज़ार मीटर की दूरी तय करने में सक्षम होना चाहिए। और वहीं महिला कैंडिडेट की बात करें तो पाँच मिनट चालीस सेकेंड में एक हज़ार की मीटर की दूरी पर दौड़ना होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे पीडब्ल्यू वालों को छूट जो है दी गई, इसके बारे में पूरा विस्तार से बताया गया है, ठीक है गाइज। कैसे आप लोग इसको निकाल सकते हैं तो इसके बारे में भी पूरा मैंने बता दिए। कई सप्ताह आप पहले से जो है आप लोग क्या करिए, व्यायाम करना शुरू कर दीजिए, फिटनेस और सहन शक्ति के अपने स्तर का निर्माण करिए। किसी भी अतिरिक्त वजन को कम करने के लिए अपने आप को पर्याप्त तैयारी का समय दें। हर हफ्ते एरोबिक गतिविधियों में टहलें, यानी पुशअप पुशअप लगाते रहें, पुलअप्स करते हैं, सीटअप्स करते रहें, अभ्यासों का महारत जो है महारत हासिल करते समय को खुद को गति देना सीखे। तो ये रही पूरी जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बाकी आप लोग जो है कोई भी एकेडमी ज्वाइन कर लेते हैं या अभी से जो है वजन उठाना स्टार्ट कर देते हैं, आपको अगर लगता है कि मेरा जो है पीटी में हो जाए, पीटी में मुझे जाना है, अगर आप सीबीटी फर्स्ट क्लियर कर लेते हो तो आप लोग अभी से ये स्टार्ट कर दो तो आप लोग के लिए काफ़ी आसान रहेगा। तो गाइज इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।